Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to discuss Superheterodyne receiver. इससे पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने एक ट्रांसमीटर ब्लॉक डायग्राम के बारे में डिस्कशन किया था और रिसीवर ब्लॉक डायग्राम के बारे में डिस्कशन किया था। जो भी रिसीवर जो अब तक हम लोगों ने देखा है वो टीआरएफ रिसीवर कहलाता है। टीआरएफ रिसीवर क्या होता है? टीआरएफ का मतलब होता है tuned tuned radio frequency receiver इसको कहते हैं, tuned radio frequency receiver. Okay, तो ये ट्यून्ड रेडियो फ्रीक्वेंसी रिसीवर और Superheterodyne Reciever में क्या फर्क है? Why we are using Superheterodyne if we have already TRF? यानी कि जब हम लोगों के पास टीआरएफ रिसीवर ऑलरेडी है तो फिर हम लोगों को ये अनदर टाइप, मतलब एक अलग तरह का Superheterodyne Reciever के बारे में पढ़ने का क्या ज़रूरत पड़ा? तो इसका ये एडवांटेज है, यानी Superheterodyne Reciever जो है वो टीआरएफ से टीआरएफ रिसीवर रिसीवर से ज़्यादा एडवांटेजियस है। ठीक है, वो कैसे एडवांटेजियस है? तो ट्यून्ड रेडियो फ्रीक्वेंसी रिसीवर जो होता है इसका सिग्नल टू नॉइज रेशियो जो होता है, इसमें सिग्नल टू नॉइज रेशियो जो होता है वो उतना अच्छा नहीं होता, पुअर क्वालिटी का होता है। ठीक है, साथ में इस रिसीवर का सेलेक्टिविटी जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है, रिसीवर में दो प्रॉपर्टी सबसे इंपॉर्टेंट होता है, मैंने पिछले क्लास में डिस्कस भी किया था कि रिसीवर में दो क्वालिटी सबसे इंपॉर्टेंट होता है, एक सेलेक्टिविटी और दूसरा सेंसिटिविटी। ठीक है, ये दोनों चीज़ के बारे में कहा था मैंने कि ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो सेलेक्टिविटी क्या होता है, तो मैंने उसके बारे में कहा था कि selectivity is the property और ability of the receiver to select required signal, यानी जो रिक्वायर्ड सिग्नल है उसको सेलेक्ट करने का जो एबिलिटी रिसीवर के पास होता है उस एबिलिटी को कहते हैं सेलेक्टिविटी। ठीक है, रिक्वायर्ड सिग्नल को सेलेक्ट करना है और अनवांटेड सिग्नल को क्या करना है, इसको सेलेक्ट करना है और अनवांटेड सिग्नल को क्या करना है, रिजेक्ट कर देना है। ठीक है, अनवांटेड सिग्नल मतलब जिसका फ्रीक्वेंसी रेंज, अगर मान लीजिए ये Superheterodyne Reciever किस किस तरह का एम है, मान लीजिए एम वेव के लिए हम लोग बनाया है, ओके, तो एम के लिए यहाँ पे फ्रीक्वेंसी रेंज जो ई एम वेव के फॉर्म में एंटीना पे रिसीव होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के फॉर्म में, वो कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए 540 किलो हर्ट्ज से लेके 1650 किलो हर्ट्ज के बीच में होना चाहिए। ओके, ना इससे कम होना चाहिए ना इससे ज़्यादा होना चाहिए। तो आपका जो आरएफ स्टेज है वो क्या करेगा, इस रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को सिलेक्ट करेगा। जो भी सिग्नल है जिसका रेंज इसके बीच में आएगा, 540 से 1650, 1650 के बीच में आएगा जो फ्रीक्वेंसी, यानी जिस भी सिग्नल का रेंज इसके बीच में आएगा वो उसको सिलेक्ट करेगा। बाकी अगर इससे कम है या इससे ज़्यादा है तो उसको रिजेक्ट कर देगा। कौन? ये आरएफ स्टेज। ओके, तो Superheterodyne Reciever का जो ये आरएफ स्टेज होता है वो टीआरएफ रिसीवर के आरएफ स्टेज से काफ़ी स्ट्रांग, मतलब काफ़ी अच्छा होता है। ठीक है, क्वालिटी इसका, क्वालिटी इसके कंपैरिजन में बेटर होता है। तो क्यों बेटर होता है? क्योंकि इसका जो सेलेक्टिविटी होता है और सेंसिटिविटी, दो प्रॉपर्टीज मैंने बताया कि रिसीवर में दो प्रॉपर्टीज होता है, एक को कहते हैं सेलेक्टिविटी और दूसरे को कहते हैं सेंसिटिविटी। ये दोनों प्रॉपर्टीज जो है Superheterodyne Reciever का टीआरएफ रिसीवर के कंपैरिजन में ज़्यादा ज़्यादा अच्छा होता है। ठीक है, ज़्यादा बेहतर होता है। ओके, इसीलिए हम लोग Superheterodyne Reciever को यूज़ करते हैं in in place of TRF receiver. जहाँ पे हम लोग को टीआरएफ यूज़ कर रहे थे पहले, अब उसकी जगह Superheterodyne use करते हैं। क्यों? क्योंकि इसके पास प्रॉपर्टीज ये है कि इसकी सेलेक्टिविटी हाई होती है और सेंसिटिविटी भी इसकी अच्छी होती है। साथ में सिग्नल टू नॉइज रेशियो का जो जो क्वालिटी मिलता है वो हाई क्वालिटी का मिलता है। पुअर, इससे पहले वाले में टीआरएफ में क्या था, ये क्वालिटी उतना अच्छा नहीं होता था, साथ में सेलेक्टिविटी वीक होती थी, सेंसिटिविटी भी वीक होती थी। तो सेलेक्टिविटी तो आप लोग आराम से समझ गए होंगे I hope कि सेलेक्टिविटी क्या होता है। ये किसी भी रिसीवर का ऐसा प्रॉपर्टी है जिस प्रॉपर्टी के कारण ये क्या करता है, रिक्वायर्ड सिग्नल, यानी रिक्वायर्ड सिग्नल क्या, जो सिग्नल इस फ्रीक्वेंसी को कैरी कर रहा है, जो सिग्नल, जिस सिग्नल की फ्रीक्वेंसी इसके बीच में होगी उसको वो क्या करेगा, सेलेक्ट करेगा, और बाकी जिसकी फ्रीक्वेंसी इससे ज़्यादा या कम होगी उसको रिजेक्ट करेगा। तो इस प्रॉपर्टी को कहते हैं सेलेक्टिविटी। सेंसिटिविटी क्या होता है कि आपका ये भी क्या है, रिसीवर का ही प्रॉपर्टीज है, ऐसा प्रॉपर्टीज जिसके कारण रिसीवर क्या करता है, मिनिमम थ्रेशोल्ड इनपुट वाले वोल्टेज, मिनिमम थ्रेशोल्ड इनपुट वाले सिग्नल को भी ये क्या करता है, एक्सेप्ट कर लेता है। मिनिमम सिग्नल का मतलब क्या हुआ, मिनिमम थ्रेशोल्ड का मतलब क्या हो गया, मैंने फिक्स किया है ऑलरेडी कि मान लीजिए 5 वोल्ट पीक से लेके 3.5 वोल्ट तक, यानी 3.5 से लेके 5 वोल्ट पीक तक का अगर कोई सिग्नल आएगा जिसका फ्रीक्वेंसी रेंज यहाँ से यहाँ तक के बीच में होगा, उसको एक्सेप्ट कर लेना है। तो 3.5 का मतलब क्या हुआ, ये वीक सिग्नल हो गया, और 5 वोल्ट का मतलब ये स्ट्रॉन्ग सिग्नल है, तो ये इसका मिनिमम थ्रेशोल्ड कहलाएगा और ये इसका पीक, पीक वोल्टेज। तो क्या करेगा, जब भी रिसीवर के पास अगर 3.5 वोल्ट का भी सप्लाई आ जाए, 3.5 वोल्ट का भी कोई सिग्नल आएगा जिसका फ्रीक्वेंसी इसके बीच में होगा, तो वो उसको सेलेक्ट कर लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा, और आगे क्या करेगा, एम्पलीफाई करेगा। एम्पलीफाई करने का फिर से इसको 5 वोल्ट पे कन्वर्ट करेगा और आगे, आगे फॉरवर्ड कर देगा। ठीक है, तो इस प्रॉपर्टी को कहते हैं सेंसिटिविटी। ठीक है, इसका नाम है सेंसिटिविटी और इसका नाम है सेलेक्टिविटी। ओके, तो इसके बारे में मैंने पहले आपको डिफिनेशन में, मतलब इससे पहले वाले लेक्चर में अगर बात करें तो मैंने वहाँ पे दिखाया भी था, जैसे इस लेक्चर में मैंने दिखाया था, यही सेलेक्टिविटी और सेंसिटिविटी के बारे में बताया भी था। ओके, चलते हैं आगे। तो सबसे पहला काम क्या होता है, Superheterodyne Reciever में हम लोग देख रहे थे क्या, क्यों इसको यूज़ कर रहे हैं, तो मैंने ये बताया इसका एडवांटेज, इसका एडवांटेज क्या है, टीआरएफ रिसीवर के कंपैरिजन में ये ज़्यादा अच्छा सेलेक्टिविटी प्रोवाइड करता है और ज़्यादा अच्छा सेंसिटिविटी भी प्रोवाइड करता है। ठीक है, दो प्रॉपर्टीज हो गया। और सिग्नल टू नॉइज रेशियो जो इसमें आता है वो टीआरएफ के कंपैरिजन में बेटर रहता है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, Superheterodyne को यूज करते हैं in compare, in place of TRF. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला काम जनरल रिसीवर की तरह ही इसका क्या होता है, एक एंटीना होता है रिसीवर सेक्शन का, जहां पे ईएम वेव रिसीव होता है। यहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो वायरलेस ट्रांसमिशन के थ्रू आता है उसको एंटीना क्या करता है, कैच करता है। तो इसमें जब कैच करता है तो ढेर सारा फ्रीक्वेंसी रेंज का सिग्नल होता है, यानी 540 से कम वाला भी होता है, 1650 से ज़्यादा वाला भी होता है, मेगाहर्ट्ज में भी होता है, हर तरह का सिग्नल होता है। क्योंकि वायरलेस चैनल है तो चैनल में ढेर सारा क्या होता है, नॉइज होता है, डिस्टर्बेंस होता है, जो सब अलग अलग फ्रीक्वेंसी का होता है। तो जैसे ही यहाँ पे पहुंचेगा ये आरएफ स्टेज में, यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये सेलेक्टिविटी प्रॉपर्टीज के कारण इस रेंज का फ्रीक्वेंसी ऑफ सिग्नल क्या है, जो भी सिग्नल जिसका फ्रीक्वेंसी रेंज इसके बीच में होगा वो सिलेक्ट होगा, बाकी रिजेक्ट हो जाएगा। और साथ में सेंसिटिविटी अच्छे होने के कारण ये जिस, जिस भी सिग्नल का स्ट्रेंथ वीक होगा उसको क्या करेगा, फिर से एम्पलीफाई करके उसको एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल में कन्वर्ट करेगा और आगे फॉरवर्ड कर देगा। ओके, तो आरएफ स्टेज का क्या काम है, दो काम है। पहला, अच्छी सिलेक्टिविटी यानी हाई क्वालिटी का सिलेक्टिविटी प्रोवाइड करता है, साथ में हाई क्वालिटी का सेंसिटिविटी ये प्रोवाइड करता है, और सिग्नल टू नॉइज रेशियो को बढ़ा देता है, ठीक है। और उसके बाद क्या करते हैं हम, जो सिग्नल यहाँ पे रिसीव हुआ है उस सिग्नल का नाम एफएम या एफसी से इंडिकेट, यहाँ पे एफसी लिखा हुआ है, मोस्टली हम इसको एफएम मान के चलते हैं, मॉड्यूलेटेड सिग्नल, ठीक है। या चलिए एफसी लिखा हुआ तो एफसी लेके चलते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपका ये क्या है, इनकमिंग सिग्नल है जो आपने रिसीव किया है कहाँ से, एंटीना के थ्रू, ये रिक्वायर्ड सिग्नल है जो आ रहा है, ठीक है। अब क्या है, ये कैसा सिग्नल होता है, ये मॉड्यूलेटेड सिग्नल होता है जो जिसका फ्रीक्वेंसी रेंज कितना है, यहाँ से यहाँ के बीच में है। अब हम क्या करते हैं, लोकल ऑसिलेटर जो नीचे में दिखाई दे रहा है ये ब्लॉक, ये क्या करता है, ये ट्यूनिंग होता है इन दोनों आरएफ स्टेज को और इसको दोनों को एक टैंक सर्किट के थ्रू ट्यून किया जाता है। टैंक सर्किट का मतलब क्या हुआ, एलसी सर्किट ऐसा, ठीक है। इससे क्या किया जाता है, इन दोनों को ट्यून कर दिया जाता है एक साथ, यानी इसका कैपेसिटर को वेरी करा के हम इसके फ्रीक्वेंसी रेंज को वेरी कराते हैं और उसके अकॉर्डिंग क्या करते हैं, हम इस रेंज को सेलेक्ट करते हैं, ठीक है। हमने बताया था इससे पहले वाले ब्लॉक डायग्राम, मतलब जो चैप्टर बताया था ब्लॉक डायग्राम का, और उसमें एक उसमें एम्पलीफायर का भी एक मतलब यूनिट था ऑलरेडी। एम्पलीफायर में हम लोगों ने पढ़ा था ट्यून्ड एम्पलीफायर के बारे में, ठीक है। ट्यून्ड एम्पलीफायर में मैंने बताया था आपको कि ट्यून्ड एम्पलीफायर जो होता है उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, पार्ट होता है वो होता है टैंक। टैंक सर्किट जो होता है सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, यही कहलाता है ट्यूनिंग सर्किट भी कहलाता है, ठीक है। इसका काम ये होता है कि कैपेसिटर के कैपेसिटेंस को हम लोग वेरी करते हैं, यानी सी के वैल्यू को क्या करते हैं, घटाते बढ़ाते हैं। और सी किस पे डिपेंड करता है, सी से क्या वेरी करता है, तो सी डिपेंड, सी पे डिपेंड करता है आपका फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, यानी कि आपका ट्यून सर्किट कितने फ्रीक्वेंसी पे ट्यून होगा, यानी कितने फ्रीक्वेंसी पे ये वर्क करेगा, वो डिसाइड होता है कैपेसिटर के वेरिएशन से। यानी टू पाई एल सी होता है, सी को अगर हम लोग घटाते हैं तो फ्रीक्वेंसी हम लोगों का बढ़ता है, सी को हम लोग बढ़ाते हैं तो फ्रीक्वेंसी क्या होता है, घटता है। तो उसके अकॉर्डिंग क्या होता है, जैसे ही कैपेसिटर को हम लोग चेंज करते हैं तो यहाँ पे क्या करते हैं, ट्यूनिंग करते हैं। ट्यूनिंग करके इस रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी को हम लोग सेलेक्ट करते हैं। साथ में दूसरा ट्यूनिंग कहाँ होता है, इस लोकल ऑसिलेटर के अंदर होता है। ये लोकल ऑसिलेटर का काम है कि ये क्या करता है, कैरियर सिग्नल को जनरेट करता है। कैरियर सिग्नल यानी एफएल को जनरेट करता है लोकल ऑसिलेटर, एल का मतलब हो गया लोकल ऑसिलेटर कहना है, ठीक है। लोकल ऑसिलेटर सिग्नल को ये जनरेट करता है। ये लोकल ऑसिलेटर जो फ्रीक्वेंसी है, लोकल ऑसिलेटर सिग्नल जो है, इसका फ्रीक्वेंसी कितना होना चाहिए, इसका फ्रीक्वेंसी यहाँ पे जो रिसीव सिग्नल है उसके अकॉर्डिंग होता है। यहाँ पे जो रिसीव सिग्नल है, जो एफसी है, उसके अकॉर्डिंग होता है। मतलब क्या कि हम मिक्सर में इस तरह से इन दोनों को मिक्स करते हैं कि हमारा दोनों का जो डिफरेंस है, डिफरेंस का मतलब देखिए F O minus F C लिखा हुआ है, ऑसिलेटर फ्रीक्वेंसी को एफ ओ इंडिकेट किया हुआ है, एफ सी इंडिकेट किया हुआ है, जो आपका रिसीव्ड सिग्नल है, ओके। तो इन दोनों का डिफरेंस यानी एफ एल, हम यहाँ पे एफ एल लिख रहे हैं, ये इसको एफ ओ ही कर लेते चलिए, oscillator frequency F O, okay. तो F O minus F C का डिफरेंस जब लेंगे हम लोग, F O minus F C, तो ये कितना होना चाहिए, ये होना चाहिए 455 किलो हर्ट्ज के बराबर होना चाहिए। ये 455 किलो हर्ट्ज को कहते हैं हम लोग I F.
IF का मतलब होता है इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी। ओके, तो यहाँ पे जो हम लोगों को फ्रीक्वेंसी आउटपुट में यानी मिक्सर के बाहर में जो आउटपुट में फ्रीक्वेंसी मिलना चाहिए वो कितना होना चाहिए, 455 किलो हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी वाला सिग्नल रिसीव होना चाहिए यहाँ पे। ये हमेशा फिक्स है। टीआरएफ में ये चीज़ फिक्स नहीं होता है, वहाँ वेरी होता है, लेकिन Superheterodyne Reciever में क्या होता है, ये चीज़ फिक्स होता है एएम के लिए कि आपका जो इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आना चाहिए उसका वैल्यू होना चाहिए 455 किलो हर्ट्ज। ओके, क्योंकि ये फिक्स बैंडविड्थ है और इसी को ये क्या करेगा, आगे का सर्किट जो है डीमॉड्यूलेट करने के बाद एम्पलीफाई करेगा, एम्पलीफाई करने के बाद जो आउटपुट यहाँ पे प्रेजेंट होगा उसका सिग्नल टू नॉइज रेशियो अच्छा हो, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इसके बैंडविड्थ को पहले से फिक्स कर दिया है कि अगर इस रेंज का फ्रीक्वेंसी आएगा तो आपका बैंड पास फिल्टर इसको पास करेगा और पास करने के बाद एम्पलीफाई करेगा, एम्पलीफाई करने के बाद डीमॉड्यूलेट करेगा और फाइनली जो आउटपुट आएगा वो क्या होगा, एक अच्छे क्वालिटी का आउटपुट हम लोगों को मिलेगा। ठीक है, तो इस, इस रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसी को यानी इस सिग्नल को हम लोग कहते हैं intermediate frequency signal, IF signal होता है। ठीक है, जिसका फ्रीक्वेंसी इतना हो। तो किस तरह से एडजस्ट होगा, मान लीजिए आपका एफसी का जो वैल्यू है यानी यहाँ पे जो सिग्नल आया रिसीव हुआ, यानी एंटीना के थ्रू जो रिसीव हुआ सिग्नल है उसका फ्रीक्वेंसी इसके बीच में हो सकता है, इन दोनों के बीच में हो सकता है कुछ भी। तो आप सपोज मान लीजिए इसका फ्रीक्वेंसी का वैल्यू जो है वो है दस सौ पचास, दस सौ पचास किलो हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी सिग्नल यहाँ पे रिसीव हुआ, यानी आपके एफसी का वैल्यू जो है, एफसी का वैल्यू जो है रिसीव सिग्नल का वो कितना हो गया, दस सौ पचास किलो हर्ट्ज। ओके, एफओ क्या करेगा, तो एफओ को इस तरह से एडजस्ट करना है कि इस, इन दोनों का डिफरेंस, यानी क्या होगा, एफओ आपका इस तरह से काम करेगा कि इन दोनों का डिफरेंस, एक सेकेंड, एक सेकेंड, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है maybe, let's see, okay back. तो हम लोग बात कर रहे थे कि अगर हम लोगों का जो ऑसिलेटर है वो किस तरह से ट्यूनिंग होगा, अगर आपने जो सिग्नल रिसीव किया है वो उस एफसी का वैल्यू कितना है, दस सौ पचास किलो हर्ट्ज है, तो आपका ऑसिलेटर का फ्रीक्वेंसी कितना होना चाहिए, तो वो इस तरह से होना चाहिए कि दोनों का डिफरेंस कितना हो जाए, 455 किलो हर्ट्ज जो हमारा आईएफ को रिक्वायर्ड है, यानी पे यहाँ पे जो हम लोगों को बैंडविड्थ का सिग्नल रिक्वायर्ड है वो है 455 किलो हर्ट्ज का, वो आपको इन दोनों के डिफरेंस के बाद आ जाए, यानी इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी जो आपको निकालना है वो होना चाहिए F naught minus F C के बराबर। तो हम लोग लोकल ऑसिलेटर को इसी तरह से ट्यून करते हैं, यानी ये लोकल ऑसिलेटर जो है वो इस तरह से ट्यून करते हैं कि इसके अंदर जो फ्रीक्वेंसी जनरेट हो वो कितना हो जाए, दस सौ पचास प्लस चार सौ पचपन, दस सौ पचास में जब चार सौ पचपन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह सौ पंचानवे किलो हर्ट्ज। ओके, यानी ये लोकल ऑसिलेटर जो है वो इस तरह से फ्रीक्वेंसी इस तरह से ट्यूनिंग होगा कि इसका जो रिजल्टेंट फ्रीक्वेंसी आ जाए वो कितना आ जाए, एक सेकेंड, चार सौ पचपन ना ना तो यहाँ हो जाएगा पंद्रह सौ पाँच। ओके सॉरी, I was just thinking चार सौ पैंतालीस। ओके, यहाँ पे चार सौ पचपन है तो ये कितना हो जाएगा? पंद्रह सौ पाँच किलो हर्ट्ज। तो यहाँ लोकल ऑसिलेटर जो फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगा वो कितना होना चाहिए? पंद्रह सौ पाँच किलो हर्ट्ज का होना चाहिए, ताकि इन दोनों का डिफरेंस, यानी यहाँ पे एफ सी जो आ रहा है आपका वो कितना आ रहा है? दस सौ पचास इनकमिंग सिग्नल है जो रिसीव हुआ है। तो इन दोनों का डिफरेंस कहाँ होगा? इस मिक्सर के अंदर होगा। मिक्सर क्या करेगा? इन दोनों का डिफरेंस निकालेगा, डिफरेंस निकालेगा तो इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी कितना आना चाहिए? चार सौ पचपन आना चाहिए, जो यहाँ पे है। चार सौ पचपन किलो हर्ट्ज को क्या कहते हैं? इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी कहते हैं, इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी। और इस फ्रीक्वेंसी को जब रिसीव कर लिया जाता है तो जो सिग्नल इस फ्रीक्वेंसी के साथ अटैच होता है उसको क्या करना पड़ता है? एम्पलीफाई करना पड़ता है, क्योंकि इस प्रोसेस को, इस सारे प्रोसेस को होने के बाद सिग्नल का जो स्ट्रेंथ होता है वो थोड़ा वीक हो जाता है। तो ये वीक सिग्नल को ये क्या करता है? I F amplified, I F amplifier क्या करता है? इस सिग्नल को फिर से एम्पलीफाई करता है और नॉइज वगैरह जो इसके साथ अटैच है उसको कैंसिल आउट करता है और I F amplifier pure I F signal को आगे डीमॉड्यूलेशन के लिए भेज दिया जाता है। तो नेक्स्ट ब्लॉक जो है वो डीमॉड्यूलेटर है। ये क्या करता है? इस I F signal जो ये एक फिक्स बैंड बैंडविड्थ का जो सिग्नल है इसको क्या करता है? डीमॉड्यूलेट करता है। डीमॉड्यूलेट करने का मतलब क्या है? जो इसके साथ कैरियर वेव, यानी यहाँ पे जो आपका रिसीव सिग्नल आया था वो क्या था? मॉड्यूलेटेड सिग्नल था। यहाँ पे जो सिग्नल आता है वो मॉड्यूलेटेड होता है। मॉड्यूलेटेड का मतलब क्या है? इसके साथ कैरियर वेव के साथ ही क्या है? अटैच होकर आया था। तो कैरियर वेव जो है यहाँ क्या हो जाता है? डीमॉड्यूलेट होता है, मतलब कैरियर सिग्नल को हटा लिया जाता है बाहर। ठीक है, ये कैरियर है, कैरियर फ्रीक्वेंसी बोल रहा हूँ, एफ सी ये अलग नहीं है, ये यहाँ पे सिग्नल के बारे में बात कर रहे हैं। और यहाँ पे क्या कर रहे हैं? यहाँ पे क्या करता है? डिटैच, डिटैच किया जाता है कैरियर को। इसका मतलब ये होता है जो कैरियर आपको मॉड्यूलेशन में अटैच होता है मॉड्यूलेटेड सिग्नल के साथ, यहाँ पे क्या कर लिया जाता है? उसको डिटैच कर दिया जाता है, मतलब हटा दिया जाता है। ठीक है, जब इसको हटा दिया जाता है तो यहाँ पे जो हम लोगों को सिग्नल पहुंचता है ऑडियो एम्पलीफायर में, वो कौन सा सिग्नल पहुंचेगा? सिंपली जो आपका ओरिजिनल सिग्नल जो चला था, एफएम मान लीजिए ओरिजिनल सिग्नल था, तो ओरिजिनल सिग्नल यहाँ पे रिसीव होगा एफएम। ओके, इस सिग्नल को फिर से पावर एम्पलीफायर क्या करेगा? इसके पावर लेवल को एम्पलीफाई करेगा और लाउड स्पीकर क्या करेगा? इस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को फिर से वॉइस सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। लाउड स्पीकर क्या करेगा? इस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को वॉइस सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। तो फाइनली हम लोगों को वॉइस एज ए आउटपुट सुनाई देने लगेगा। ठीक है, तो रिसीवर में इस तरह से पूरा प्रोसेसिंग होता है किसी भी रिसीव सिग्नल का in case of AM super heterodyne receiver. अगर आपका Superheterodyne Reciever है वो एएम सिग्नल के लिए अगर वर्क करा दिए, दोनों के लिए वर्क करता है, एफएम के लिए भी एएम के लिए भी। तो एएम के लिए जब हम लोग इसको यूज करते हैं तो वो इस, इस, इस तरह से स्टेप फॉलो करता है और इस तरह से आपका आउटपुट देता है। इन केस ऑफ एफएम यहाँ पे जो आईएफ है, जो आप देख रहे हैं आईएफ एम्पलीफायर, इसमें जो फ्रीक्वेंसी यहाँ ट्यून होता है वो कौन सा? चार सौ पचपन किलो हर्ट्ज है। वहां पे इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी जो होता है वो होता है टेन पॉइंट सेवन मेगा हर्ट्ज। क्या है इसमें? एफएम के केस में। तो ये कुछ अलग नहीं होता, बस सेम ऐसा ही रहता है। बाकी इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी का सिर्फ डिफरेंस होता है, इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी इतना यूज किया जाता है उसमें एफएम में, जबकि एएम में चार सौ पचपन किलो हर्ट्ज यूज होता है और इसी के हिसाब से डिमॉड्यूलेशन होता है। ओके, तो I hope ये Superheterodyne Reciever आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। बहुत आसान है, कुछ है नहीं, सिंपल नॉर्मल रिसीवर की तरह है, लेकिन इसका फर्क ये है कि इसमें क्या करते हैं हम लोग इंटरमीडिएट फ्रीक्वेंसी को एम्पलीफाई करते हैं, साथ में इसका आरएफ स्टेज जो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आरएफ स्टेज, इसका आरएफ स्टेज जो है इसका सेलेक्टिविटी सेंसिटिविटी दोनों क्या होता है, हाई होता है in comparison to the TRF, TRF receiver का जो आरएफ स्टेज होता है उससे।
ओके, इसीलिए हम लोग आजकल जो यूज़ करते हैं वो कौन सा रिसीवर यूज़ करते हैं, Superheterodyne Reciever यूज़ करते हैं। ओके, देखिए तो यही चीज़ को मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है कि Superheterodyne Reciever को, जिसको हम लोग सुपर हेट के नाम से भी जानते हैं, ये क्यों एडवांटेजेस है, तो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इसका जो TRF receiver का जो ड्रॉबैक था, जैसे पुअर सेंसिटिविटी, पुअर सेलेक्टिविटी, इसको ये ओवरकम कर लेता है। ओवरकम मतलब क्या है, इसको कंट्रोल करके Superheterodyne का जो है कंपैरिजन टू द TRF बेहतर होता है, बेटर होता है कौन, सेलेक्टिविटी और सेंसिटिविटी प्रॉपर्टी जो है वो बढ़िया होता है। यहाँ पे वही चीज़ लिखा हुआ है, ये ऑफर करता है क्या, सुपीरियर सेंसिटिविटी, यानी अच्छे क्वालिटी का सेंसिटिविटी को ऑफर करता है और हाई क्वालिटी का सेलेक्टिविटी प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से हम लोग Superheterodyne Reciever को यूज करते हैं in place, in place of TRF receiver. Okay, I hope आज का लेक्चर ये आपको समझ में आ गया होगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक था। इसी तरह से हम लोग अब नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this, we will meet in the next lecture.